जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जाम लेने का a man ate hundred grapes in five days, यानी कि सौ अंगूर जो है वो पाँच दिन में खा लेता है। Each day, each day he ate six more grape than than those he ate on the earlier day, यानी कि जितना वो अंगूर आज खाता है अगले दिन उसके बाद में वो छः अंगूर ज़्यादा खाता है। How many grapes did he eat on the first day, उसने पहले दिन कितने अंगूर खाए ये बताना है। तो इसका मतलब है यहाँ पर देखिए कि उसने फर्स्ट डे कितने अंगूर खाए उसने यही पूछा है, तो ऑप्शन में वही दिया होगा। तो मैं मान लेता हूँ कि पहला दिन ही मेरे पास ये होगा, दूसरा दिन मेरे पास ये होगा, तीसरा दिन मेरे पास में ये होगा, चौथा दिन मेरे पास ये होगा और पांचवा दिन मेरे पास ये होगा। तो ऑप्शन ए से शुरुआत करता हूँ। अगर उसने पहले दिन एट अंगूर खाए होंगे तो अगले दिन उसने फोर्टीन खाए होंगे, उसके अगले दिन उसने ट्वेंटी खाए होंगे, उसके अगले दिन उसने ट्वेंटी सिक्स खाए होंगे, उसके अगले दिन उसने थर्टी टू खाए होंगे। तो इसको मैं अगर जोड़ूंगा चौदह और छब्बीस, ये मेरे पास में चालीस हो गया, और आठ और बत्तीस ये भी मेरे पास में चालीस हो गया, तो ये मेरे पास अस्सी हो गया, और इस बीस को जोड़ूंगा तो मेरे पास पूरम पट सौ हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। या फिर ऐसे मान सकते हैं कि पहले दिन उसने एक्स खाए, अगले दिन उसने एक्स प्लस का सिक्स खाया, उससे अगले दिन एक्स प्लस का ट्वेल्व खाए होंगे उसने, उससे अगले दिन उसने एक्स प्लस का कितना खाया होगा आपका ट्वेल्व एक्स प्लस का कितना आपका बारह छः अट्ठारह खाया होगा, उससे अगले दिन एक्स प्लस का एक्स प्लस का मेरे पास में कितना होगा आठ छः चौबीस, चौबीस खाया होगा। इसको गिन लेते हैं अब, एक दो तीन चार और पाँच, तो ये मेरे पास सिंपल सी बात है, पाँच एक्स तो मेरे पास ये हो गया प्लस का, तो बारह छः अट्ठारह, अट्ठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस और चौबीस, इसको जोड़ेंगे तो जीरो पाँच और छः साठ, साठ इज इक्वल टू में कितना हो जाएगा आपका सौ हो जाएगा। तो यहाँ से सौ, यहाँ से माइनस करेंगे तो फाइव एक्स इज इक्वल टू में कितना चालीस बचेगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास में एट आ जाएगी, यानी कि ऑप्शन ए जो होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।